शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN NEWS को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। वाड़ी और आसपास के सभी जिम के संचालक और जिम के व्यवसाय से जुड़े लोगों ने शुक्रवार को अपनी व्यवसाय शुरू करने की मांग को लेकर वाड़ी नगर परिषद मुख्याधिकारी व वाड़ी पुलिस निरीक्षक राजेंद्र पाठक को निवेदन सौंपा। Corona संक्रमण के चलते पिछले तीन महीनों से जिम व्यवसाय पूरी तरह बंद है। लाखों का कर्ज लेकर जिम खोलने वाले इन संचालकों और इनके कर्मचारियों के सामने रोजी रोटी का संकट खड़ा हो गया है। nagpur के साथ में वाड़ी परिसर में सारे संस्थान, बाजार और शॉपिंग मॉल खुल चुके हैं। ऐसे में जिम संचालक जिम खोलने की मांग कर रहे हैं। वाड़ी शहर ग्रीन जोन में है। अब यहाँ एक भी corona पॉजिटिव पेशेंट नहीं है। लिहाजा जिला प्रशासन ने सारे संस्थान, बाजार और शॉपिंग मॉल खोलने की अनुमति दे दी है, लेकिन जिम अभी भी बंद है। जिम संचालक मंडल के अध्यक्ष अखिल पोहनकर ने पत्रकार परिषद को संबोधित करते हुए कहा कि corona वैश्विक बीमारी से बचने के लिए हमारे शरीर में इम्यूनिटी पावर स्ट्रांग होना जरूरी है, जिसे हम एक्सरसाइज के माध्यम से भी बढ़ा सकते हैं, जिसके लिए जिम एक अच्छा माध्यम हो सकता है। और सरकार ने ग्रीन जोन में भी जिम खोलने की अनुमति नहीं दी। वहीं शॉपिंग मॉल, शराब की दुकानें, मंदिर, मस्जिद सभी को अनुमति दे दी है। जिम संचालकों की माली हालात ठीक नहीं है, लिहाजा सरकार को इस ओर ध्यान देना चाहिए। जिम संचालकों का कहना है कि सभी ने जिम खोलने के लिए लाखों का कर्ज लिया है। जिम में अन्य कर्मचारी भी होते हैं। लॉकडाउन लगने के बाद से ही जिम पूरे देश के साथ वाड़ी परिसर में भी बंद है। ऐसे में सभी के सामने रोजी रोटी का संकट खड़ा हुआ है, जबकि जिम में आसानी से शारीरिक दूरी के साथ की जा सकती है और अनुशासन के साथ लोग एक्सरसाइज करके अपने शरीर को स्वस्थ रखते हैं। एक और सरकारें मंदिर, मस्जिद, शॉपिंग मॉल और शराब की दुकानें खोल रही है, लेकिन जिम यहाँ लोग अपनी हेल्थ बनाते हैं, उसे बंद कर रखा है। खिलाड़ियों ने बताया कि जिम ना खुलने से उनकी सेहत पर असर पड़ रहा है, लिहाजा जल्द ही जिम खोली जानी चाहिए, लेकिन सरकार इस ओर बिल्कुल भी ध्यान नहीं दे रही, जिसके कारण जिम के व्यवसाय से जुड़े लोगों ने मजबूरन सड़कों पर आकर प्रदर्शन करने को मजबूर हुए। एसोसिएशन के अध्यक्ष अखिल पोहनकर ने सरकार से जिम खोलने की मांग की है। यदि इस पर सरकार कोई फैसला नहीं करती तो जिम संचालक कोई बड़ा कदम उठाने को मजबूर हो जाएंगे। इस चर्चा सत्र में अखिल पोहनकर, महेश राहंगडाले, दिनेश भेंडे, मधु भेंडे, कमलेश मेश्राम, रुपेश नंदनवार, शिवगौर, सम्यक चोकंदरे, विक्रांत शेट्टी, वेंकटेश राज उपस्थित थे।
ओनर्स की ओर से आज वाड़ी में जितने भी ओनर्स है जिम, वो बेचारे बहुत दुविधा में आ चुके हैं।
जो ओनर्स है उनकी बेचारे की इंस्टॉलमेंट, घर का रेंट, उनके जिम का रेंट, उनके घर का जो हमारे यहाँ पे जो पूरे एम्प्लॉयज़ है उनके बेचारों के घर कुछ भी नहीं चल पा रहे। इसी कारण सभी से गवर्नमेंट से मेरी नम्र विनती है कि हमारे जिम के बारे में कुछ सोचे। जिम ये इम्यूनिटी पावर बढ़ाता है। हमारे जो जिम के सभी ओनर्स है वो आज उनकी बहुत गरीब परिस्थिति आ चुकी है। और उसी के साथ जितने भी हमारे ट्रेनर्स है, ट्रेनर्स आज हमें फ़ोन कर कर के परेशान कर रहे हैं। और ईएमआई वाले जो ये हमारे इंस्ट्रूमेंट है, बहुत महंगे महंगे इंस्ट्रूमेंट है, इसमें हमारे ईएमआई पे है सभी। और ईएमआई वाले हमें बहुत परेशान कर रहे हैं कि भैया जिम का ईएमआई कब भरोगे करके। इसी में हमें बहुत तकलीफ़ हो रही है। और अभी मेरे दोस्त ने बताया कि उन्हें बहुत ज़्यादा मुसीबत है, जो रेंट वाले हैं उन्हें बहुत ज़्यादा मुसीबत है। और महाराष्ट्र की पूरी जिम और वर्ल्ड की पूरी जिम बंद है। हमें भी पता है corona की मारामारी चल रही है। इसी से हमें गवर्नमेंट से एक नम्र विनती है कि जिम हम सोशल डिस्टेंस के साथ पालन करेंगे, जो आप हमें रूल्स देंगे।
हमारे देश में प्रधानमंत्री जी ने फिट इंडिया का नारा दिया था। कहाँ गया वो फिट इंडिया का नारा? देश में शराब की दुकानें खुल गई है। शराब पी के क्या इंसान फिट होगा? हमारे यहाँ इतने खिलाड़ी आते हैं जो गोल्ड मेडलिस्ट है। हाँ जिमों के तरीके ज़रिए वो वर्कआउट करते हैं। वो कहाँ से फिट रहेंगे? उनका इम्यूनिटी पावर कम होने से वो नुकसान की ओर चले जाएंगे। जिम बंद होने के कारण इतनी परेशानी हो गई कि हमारी सारी सेविंगें ख़त्म हो गई है। घर चलाना मुश्किल पड़ रहा है। रेंट मालिकों के हमको फ़ोन आते हैं कि रेंट भरो रेंट भरो, नहीं तो जिम खा, खाली करो। हम कहाँ तक सोचे इसके बारे में? यहाँ तक नौबत आ गई है मुझ पर कि मुझे अपना घर चलाने के लिए किसी की दुकान में जाकर चार सौ रुपये रोज़ से काम करना पड़ रहा है। तो मैं गवर्नमेंट से यही विनती करूँगा कि जल्द से जल्द जिम चालू करने की कुछ सुझाव करें और हमें कुछ आर्थिक पैकेज देने की मदद करें। धन्यवाद।
तीन महीने से जिम बंद होने की वजह से मुझे बहुत तकलीफ़ हो रही है। मेरे ऊपर काफ़ी सारे लोन है, जिम का लोन है, जिम इंस्ट्रूमेंट का लोन है, काफ़ी सारे लोन है, मैं होम लोन है। इस वजह से मुझे बहुत तकलीफ़ हो रही है। मेरा गवर्नमेंट से यही मानना है कि इसको लेके, लोन्स को लेके या फिर हमारे जिम को लेके कुछ तो भी हमारे हम पे किया जाए सहायता।
INBCN news के लिए वाड़ी से सुनील शेट्टी के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।